Hello students, in lecture 10 we have discussed about calculation of chemical reaction based on information provided for one reagent. अभी इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे जब इंफॉर्मेशन एक से ज़्यादा रिएक्टेंट्स के बारे में गिवन हो तो कैसे हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक एग्जांपल लेके आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। मान लो अपने पास N two plus three H two gives ammonia है ना, ये एक केमिकल रिएक्शन गिवन है, ठीक है। आपको अनबैलेंस दिया हो तो आप बैलेंस कर लेंगे, अभी ऑलरेडी बैलेंस कर दिया मैंने रिएक्शन को। अब आपको क्वेश्चन में इसका मोल गिवन है, डायरेक्ट अभी मैं मोल दे रहा हूँ। मान लो ये सिक्स मोल्स है और ये नाइन मोल है, ठीक है। दोनों के मोल्स गिवन है, एक के सिक्स एक के नाइन। और आपसे पूछा है कि इसका मोल बताओ। मैं पहला क्वेश्चन मोल के टर्म में ही कर रहा हूँ क्योंकि एक बार मोल निकालने, मोल से आप कुछ भी निकाल सकते हो। जरूरी नहीं कि सवाल में हमेशा इसका मोल ही गिवन हो, इसका मास भी गिवन हो सकता है, नंबर ऑफ एटम्स भी गिवन हो सकता है। तो इन द प्रीवियस लेक्चर हमने सीखा था कि अगर आपको किसी एक के बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है तो आप उसी से निकाल दो। जैसे मान लो अगर इसका सिक्स मोल है, ये नहीं गिवन होता तो अमोनिया कितना बनता, तो इसके वन से इसका टू बन रहा है ना, मतलब डबल बन रहा है ना अमोनिया, तो सिक्स से ये सीधा कितना बन जाता, ट्वेल्व बन जाता। लेकिन अभी क्वेश्चन ऐसा नहीं है, क्वेश्चन या फिर ऐसा भी देख लो, अगर ऐसा रहता कि ये नहीं गिवन होता और एच टू का मोल्स नाइन गिवन होता तो अमोनिया कितना बनता, थ्री, थ्री मोल से टू मोल बन रहा है तो नाइन मोल से कितना बनता, two by three into nine, मतलब आप कहते कितना, सिक्स मोल, कितना मोल बन जाता, सिक्स मोल बन जाता। लेकिन अभी जो क्वेश्चन मैंने दिया इसमें मैंने दोनों के बारे में इंफॉर्मेशन दिया, तब इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले एक चीज़ सोचो कि मान लो इसका वन इस टू वन के फॉर्म में रिएक्शन लिखते हैं एक बार, एक एग्जाम, क्योंकि एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं आपको। सपोज करो कि ये यूज्ड लिख रहा हूँ मैं, यूज्ड वाले, जब आप इसका वन मोल यूज़ करते तो इसका कितना मोल जाएगा, थ्री मोल है ना, कोफिशिएंट से देख रहे हैं, और ये कितना मोल बनेगा, टू मोल, ठीक है। वापस इसका एक मोल ले ले, फिर इसका तीन मोल जाएगा और फिर ये कितना मोल बन जाएगा, दो मोल। फिर इसका एक मोल ले लो, फिर इसका तीन मोल चल गया, फिर इसका दो मोल। अब जब आप इसका एक मोल लेंगे तो ये कंप्लीटली कंज्यूम्ड हो चुका है, मतलब अब एच टू बचा ही नहीं ना। तो जब एच टू नहीं बचा तो यानी यहाँ पे हमारा रिएक्शन स्टॉप हो जाएगा।
तो रिएक्शन कब स्टॉप हुआ? जब कोई एक रिएजेंट खत्म हो गया, ठीक है, मतलब जो रिएजेंट खत्म हो गया, खत्म होने के बाद रिएक्शन रुक गया, तो जो रिएजेंट पहले खत्म हो गया, क्या हम ये कह सकते हैं कि it was present in limited quantity, है ना, और जो बच गया वो एक्सेस क्वांटिटी में प्रेजेंट है। लिमिटिंग जब कंप्लीट हो गया, जब हमें पता चल गया कि कुछ खत्म हुआ, तभी हमें मालूम चला ये कितना बना। अब देखो आप यहाँ से निकाल लो ये कितना बना, सिक्स मोल, तीन तीन बार है ना, two plus two plus two. इसका कितना यूज हुआ, इसका अगर हम निकालें एन यूज, थ्री मोल। अच्छा, तो इसका बचा कितना था, सिक्स मोल, यूज हुआ तीन मोल, तो बचा तीन मोल, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी रिएक्शन में जब एक से अधिक का इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड हो तो सबसे इंपॉर्टेंट है ये डिटरमाइन करना कि कौन पहले रिएक्शन से कंप्लीटली कंज्यूम हो रहा है, और जो रिएक्शन से पहले कंज्यूम होगा उससे ही हम सारा चीज़ कैलकुलेट करेंगे। और जो रिएक्शन से सबसे पहले कंज्यूम होता है वो कहलाता है क्या, limiting reagent. The reagent which is consumed first in the reaction, यानी जो लेसर क्वांटिटी में प्रेजेंट है वो क्या होगा, limiting reagent. और जो एक्सेस क्वांटिटी में which is left over after the reaction is defined as excess reagent. तो अब क्वेश्चन ये है कि अगर मान लो इसका हम यहाँ पे 500 मोल दिए होते, इसका 1000 मोल दिए होते, तो क्या इस तरह से बार बार लिखते हैं? नहीं, उसका एक प्रोसेस है। तो प्रोसेस क्या है, देखो प्रोसेस ये होगा कि सबसे पहले कोई भी केमिकल रिएक्शन में जब आपको इस तरह का डेटा गिवन है तो आप पहले मोल निकाल लें। हो सकता है मैं दोनों का मास गिवन होता, लेकिन अभी तो मैंने मोल दिया, तो पहले आप मोल फाइंड करें, उसके बाद आप क्या कीजिए, मोल अपॉन कोफिशिएंट का रेशियो चेक करना है। इधर लिख लेते हैं, जैसे सिक्स बाय वन, तो ये कितना आ गया सिक्स, और ये नाइन बाई थ्री, तो ये हो गया थ्री। तो ध्यान देना, कभी भी हम लोग मोल देख कर नहीं डिसाइड करेंगे कि कौन लिमिटिंग है। ये नहीं कि इसका मोल कम है तो ये लिमिटिंग हो गया, इसका मोल ज़्यादा है तो ये एक्सेस हो गया, नहीं, क्योंकि अभी आपने देखा कि पहले एच टू खत्म हो गया, इसलिए ये प्रोसेस है। To calculate limiting reagent we must take the ratio of mole upon coefficient, और जिसके लिए मोल अपॉन कोफिशिएंट का रेशियो सबसे छोटा होगा वही होगा आपके रिएक्शन का limiting reagent. तो आप देखो सिक्स बाय वन मतलब सिक्स, नाइन बाई थ्री मतलब थ्री, तो ये सिक्स और थ्री में ये वैल्यू छोटा है, तो ये हमारे लिए limiting reagent है।
ध्यान रहे इस स्टेप का आगे कैलकुलेशन में कोई रोल नहीं है, ये सिर्फ limiting reagent डिटरमाइन करने के लिए ही फाइंड कर सकते हैं। जहाँ तक हो सके आप, अच्छा अगर मास गिवन होता तो डायरेक्ट मास बाय कोफिशिएंट नहीं करेंगे, इंपॉर्टेंट है, आपको मोल अपॉन कोफिशिएंट ही करना है। अब देखो हमें ये पता चल गया कि H2 limiting है, तो अब हम सारा कैलकुलेशन H2 के रेस्पेक्ट में करेंगे। तो देखो इसका मोल निकालना है तो इसके 3 मोल से 2 मोल, तो 1 मोल से कितना होगा 2 बाई थ्री, तो 9 मोल से कितना होगा two by three into nine, तो ये हो गया आपका 6 मोल, है ना। अच्छा आपसे सवाल आ सकता है ये कितना यूज हुआ, ये कितना बचा। तो देखो सबसे पहले इसके रेस्पेक्ट में इसके भी मोल्स निकाल लो। जब इसका वन थ्री मोल से 1 मोल, तो, तो ये वन बाई थ्री इंटू क्या हो जाएगा 9, तो ये हो गया 3, मतलब एन यूज, जब इसका 9 मोल यूज हुआ तो इसका 3 मोल यूज हुआ, तो N use 3, N left 6 minus 3 that is equal to 3। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है कैसे आप limiting reagent के क्वेश्चन को डील करेंगे। सबसे पहले limiting reagent फाइंड करेंगे and with the respect of limiting reagent आप बाकी जो भी क्वेश्चन में पूछा है उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सब इससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन हम लोग इस पर डिस्कस कर लें। पहले क्वेश्चन नंबर सी सिक्सटी, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सी सिक्सटी। सी सिक्सटी में गिवन है फाइंड limiting reagent और क्वेश्चन है A plus two B give C, और आपको इसके 5 मोल्स गिवन है और इसका 8 मोल गिवन है। तो डायरेक्ट आप देख लो लिमिटिंग निकालना है तो five by one five and eight by two four, तो हमारे limiting reagent कौन हो गया B, B is limiting reagent. आपसे सी का मोल पूछे होते तो क्या बताते हैं, 2 मोल से 1 मोल, तो 1 मोल से वन बाई टू, तो 8 मोल से one by two into eight that is 4 mole. इसका एन यूज पूछते तो, तो देखो 2 से 1, तो 1 से one by two, one by two into eight four mole. N left निकालना होता तो एन लेफ्ट कितना हो जाता, 5 मोल था, 4 मोल, तो बचा कितना, 1 मोल। तो एक बार आपको limiting reagent आइडेंटिफाई करने आ गया तो आप इससे सारे कैलकुलेशंस आगे बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्लियर है। Moving on to next question C sixty one. C sixty one में दिया find the weight of water formed when 10 gram H two react with 96 gram O two.
अब देखो यहाँ पे आपको वेट गिवन है ना, मोल नहीं। अब यहाँ पे डायरेक्ट आप टेन बाई टू और नाइन्टी सिक्स बाई वन नहीं करेंगे, पहले मोल फाइंड करेंगे। तो it is ten upon two that is equal to five, ninety six upon thirty two that is equal to three. अब क्या देखेंगे, limiting, five by two, two point five, three by one, three, तो लिमिटिंग कौन हो गया, एच टू। अब आप यहाँ से वेट ऑफ वाटर पूछा है तो इसके रेस्पेक्ट में निकालो, टू मोल से टू मोल, तो फाइव मोल से फाइव मोल, तो वेट पूछा है तो फाइव इंटू एटीन कर दो, नाइन्टी ग्राम। आपसे अगर हम पूछ लें weight of O two left, O two जो बचा उसका मास बताओ, तो अगेन देखिए आपका सबसे पहला काम होगा कि ओ टू कितना कंज्यूम हुआ, और वो कौन बताएगा, limiting reagent. तो पहले आप ओ टू के मोल यूज निकालोगे, मतलब एच टू का जब पांच मोल यूज हुआ तो ओ टू कितना गया होगा। तो देखो टू मोल से one mole, N O two use निकाल रहे हैं हम लोग, हैं, तो टू मोल से वन मोल, तो वन मोल से वन बाई टू, तो फाइव मोल से one by two into five, two point five. अब यहां से लिखेंगे एन ओ टू लेफ्ट, तो it will be three mole था, टू पॉइंट फाइव यूज हुआ तो बचा कितना, जीरो पॉइंट फाइव। अब निकलेगा वेट लेफ्ट, तो वेट लेफ्ट हो जाएगा zero point five into thirty two that is equal to sixteen gram. ठीक है, तो इस तरह से कंप्लीट एक प्रोसेस है, कैसे हमें limiting reagent कैलकुलेट करना है, कैसे हमको limiting reagent से, अ, बचे हुए के मोल्स निकालने हैं, बचे हुए का मास निकालना है, या जिसके बारे में पूछा उसका कैसे हमें इन्फॉर्मेशन फाइंड करना है। ठीक है, एक और क्वेश्चन इस पर हम लोग देखें, C sixty two question number. तो सी सिक्सटी टू में है, बोला गया five moles of S O two and five moles of O two react with each other to form S O three. ठीक है, मतलब आपका रिएक्शन है S O two plus O two gives S O three. ठीक है, दिस इज द रिएक्शन। और क्वेश्चन में आगे पूछा, पूछा गया है determine limiting reagent and weight of excess reagent left, है ना, वहां पे इंपेरिकल टाइप हो गया, that is excess reagent left and weight of S O three formed. मतलब limiting reagent कौन है, एक्सेस वाले का कितना वेट बचा है और एस ओ थ्री कितना बना है। तो सबसे पहले दोनों के मोल्स कितने गिवन है, फाइव, और इसका भी मोल गिवन है फाइव। तो पहले आप लिमिटिंग निकाल दो, five by two, two point five, five by one, five. ठीक है, तो अब यहां से देखो ये limiting reagent हो गया हमारे लिए। तो सबसे पहले ये निकाल दें, इसके टू मोल से इसका टू मोल, वन मोल से वन मोल, तो फाइव मोल से फाइव मोल बनेगा। यहाँ से वेट निकाल दो, फाइव इंटू मोलर मास, ठीक है। तो ये हो गया आपका फोर हंड्रेड ग्राम। तो एसओ थ्री कितना बन जाएगा, फोर हंड्रेड ग्राम। अब आपसे पूछा था लिमिटिंग कौन है, तो बता दिए वेट ऑफ एक्सेस लेफ्ट। तो सबसे पहले हम निकाले एन यूज्ड। एक चीज आप देखो, मैं जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ जिसके बारे में है उसके नीचे ही सॉल्व कर रहा हूँ ना, अलग से स्टेटमेंट बना के नहीं, तो क्या स्पेसिफाई रहता है कि हाँ ये इसका डेटा है, ये इसका डेटा है, ठीक है। तो एन यूज्ड, तो देखो टू मोल से वन मोल, तो वन मोल से वन बाई टू, तो फाइव मोल से one by two into five, that is equal to two point five, ठीक है। अब यहां से निकाल लो एन लेफ्ट, तो N left equal to five minus two point five, तो बचा कितना टू पॉइंट फाइव, मतलब वेट लेफ्ट, तो वेट लेफ्ट हो जाएगा फाइव बाई टू, ढाई मोल था, ढाई मोल गया तो बचा कितना टू पॉइंट फाइव मोल, तो टू पॉइंट फाइव इंटू क्या कर दो थर्टी टू, तो आंसर हो जाएगा कितना एट्टी ग्राम। देख लो, तो वेट ऑफ ओ टू जो बच जाएगा वो कितना हो जाएगा एटी ग्राम, ठीक है। तो कंप्लीट, uh, क्वेश्चन सॉल्व कर दिया हमने। Limiting reagent is S O two, S O three formed is four hundred gram and O two left is eighty gram. आप इसको law of conservation of mass से भी चेक कर सकते हैं, जितना मास इधर रहा होगा उतना मास आपको उधर भी मिल जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सी सिक्सटी वन हमने discuss, this was C sixty two, ये जो कि ये सी सिक्सटी टू था। सी सिक्सटी थ्री से लेके सी सिक्सटी फाइव जो है वो है आपको कैलकुलेट करना है इसमें limiting reagent. तो इस लेक्चर में हमने limiting reagent से कंसेप्ट रिलेटेड डिस्कस किया, इसमें जितने न्यूमेरिकल्स आप सॉल्व करें। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग प्रिंसिपल ऑफ एटॉमिक कंजर्वेशन और परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ कंपाउंड है ना, और परसेंट प्यूरिटी, परसेंट यील्ड, इन सबको डिस्कस करेंगे। Thank you.